प्राचेन काल से ही भारत की नदियां न केवल जीवन का अनंत सरोत रही हैं बलके विश्वस्निय नौचालन मार्ग भी साबित होई हैं भारत की नदियों में आधुनिक फ्रूच चलें व्यापार भी हो तूरिजन भी हो इस दिशा में हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं इस लक्ष को साकार करने के लिए 106 नए राष्ट्रिय जलमार्गों की शुरुआत की गई है जिससे आर्थिक छेत्र 25 गुना व्रिद्धी करेगा और देश में परेटन से जुड़े स्थानिय व्यापारियों को रोजगार मिलेगा विकास की इस महत्वा कांची यात्रा में गंगा विलास रिवर क्रूज एक एहम अध्याय है विश्वका सबसे लंबा और अध्यादुनिक लर्जरी रिवर क्रूज उत्तर प्रदेश, बिहार, जारखंड, पश्चिम बंगाल और असम को मित्रदेश बांगला देश से जो गंगा, भागी रथी, हुगली, मेघना, जमुना और ब्रमपुत्र नदी पर बसे 40 प्रतिष्ठित स्थलों की इको फ्रेंडली यात्रा पर ले जाएगा जहां उन्हें पूर्व की 27 नदीयों के प्राकृतिक वास की एक खरीबी जलक मिलेगी माननीय प्रधान मंतरी से हरी जंडी मिलने के बाद गंगा विलास रिवर क्रूस की एतिहासिक यात्रा की शुरुआत होगी वारानसी के बवित्र घाटों से जहां से ये गंगा नदी पर उत्तर प्रदेश के किलों, संग्रहालें और मंदिरों से होता हुआ गाजीपुर, वक्सर, बिहार पहुंचेगा जहां यात्री पटना साहे बुरुद्वारा के दर्शन और जार खंड के मनुरम द्रिश्य का लुथ पुठा पाएंगे परक्का में हुगली नदी पर अनोखे गामों और डाक बंगलों के मनमोहक नजारे और धोनिया क्रूज का स्वागत करेंगे जो जल्द ही कुलकाता के एतिहासिक महानगर की चहल पहल और लजीज मिठाईयों की दुनिया में प्रवेश करेगा और फिर धाराओं पर वहता हुआ विश्व के सबसे बड़े मैंग्रोव जंगल सुन्दर बन पहुच जाएगा जहां याक्री मेधना नदी डेल्टा की लहरों पर बोनो बीबी की कहानियों से अवगत होंगे गाजी रंगा के घने जंगल गुवाहाटी में स्थित सबसे प्राचीन शक्ती पीठों में से एक कामाख्या मंदिर निचले और उपरी असम को जोडने वाली वात्वपूर रेल कम सडक धमनी बोगी बिल पुल का वास्तोशल पचमतकार और माजुली की संस्कृतिक शामे इस यादगार याप्त्रा का अंतिम पड़ाव है जहां विश्व का परचय पूर्व की विशेश तोर पर संजोई गई संस्कृतिक और पाक विधाउं से होता है तो आईए और हमारे साथ मिलकर भारत की पावन नदियों के सम्रिध और अंचुए इतिहास का चश्न मनाईए क्योंकि एक भारत श्रिष्ठ भारत के समग्र राष्ट्रिय संकल्प के तहर पूरा देश मना रहा है संस्कृति का एक अद्विती ये उत्सव